हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में और मैं हूं आपका होस्ट और दोस्त कमल। सो, यहाँ पर हम एक प्रॉब्लम को सॉल्व करना सीखेंगे। ओके, मेन कंसर्न ये है कि जब आप olympiad या imo लेवल के प्रॉब्लम देखेंगे तो इस तरह से वहां पर आपकी प्रॉब्लम सॉल्व करने की टेक्निक रहेगी, तो मैक्सिमम प्रॉब्लम के आंसर आप निकाल पाओगे और विद इन द टाइम वो सब कर पाओगे। ठीक है, तो जो ट्रिक्स आप यहाँ सीखोगे वो आपको बहुत आगे काम में आने वाली, चाहे वो imo हो, olympiad हो या और कोई एग्जाम हो। ओके, तो चलिए शुरू करते हैं। तो हमें यहाँ पर इक्वेशन दी हुई है 728 to the power x minus nine to the power x is equals to two root three. तो यहाँ पर हमें x की वैल्यू निकालनी है। अब x के कुछ भी ऑप्शन हो सकते हैं और उन ऑप्शन में से हमें आंसर निकालना है। ये भी ऑप्शन के भी मल्टीपल टाइप और सिंगल वैल्यू टाइप। ओके, मतलब सिंगल ऑप्शन भी आंसर हो सकता है और मल्टीपल आंसर्स भी हो सकते हैं। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। तो 729 ये जो है वो 9 का क्यूब होता है। ओके, सो हम यहाँ पर लिख सकते हैं 9 का क्यूब इसकी power x minus nine to the power x is equals to two root three, और इसे हम इस तरह से लिख सकते हैं nine to the power three x minus nine to the power x is equals to two root three. अब ये जो दोनों टर्म है इसमें से हम nine to the power x को कॉमन निकाल सकते हैं। So nine to the power x को कॉमन निकाला, अंदर क्या बचा nine to the power two x minus one is equals to two root three. Okay, अब अभी के लिए हम nine to the power x को मान लेते हैं y के बराबर, और ये जो इक्वेशन है ये पूरी सिंप्लीफाई होकर इस तरह से हो जाएगी y into y square minus one is equals to two root three. ठीक है, अब एक सिंगल वेरिएबल की इक्वेशन है। अब यहां पर हम अगर रूट्स निकालें, y में क्यूबिक इक्वेशन बनाएं और उसको सॉल्व करें तो एक बहुत लंबी प्रोसेस हो जाएगी। तो उससे अच्छा हम यहाँ पर कंपेयर करके रिजल्ट्स निकालने की कोशिश करेंगे। ओके, तो हमें ऐसी वैल्यू देखनी है जो कि इस इक्वेशन को सेटिस्फाई करे y की। तो अगर हम कंपेयर करें और y को रूट थ्री माने और y स्क्वायर माइनस वन को टू माने, क्योंकि ये दोनों प्रोडक्ट में है तो यहाँ पर हम प्रोडक्ट को प्रोडक्ट के साथ में कंपेयर करके रिजल्ट निकाल सकते हैं। ओके, सो y को हम क्या मान रहे हैं, रूट थ्री मान रहे हैं, और जो दूरी दूसरी दूसरी टर्म को कंपेयर करें तो y square minus one equals to two और y equals to y square equals to three और y equals to plus minus root three.
और यहाँ ये दोनों ही रिजल्ट का हम इंटरसेक्शन लें, so y equal to root three ये जो सॉल्यूशन है वो इन दोनों ही इक्वेशन में क्या है, कॉमन है, तो इसे हम कंसिडर कर सकते हैं। ओके, और नेगेटिव रूट थ्री की जो वैल्यू है वो हम आगे चेक करेंगे कि वो आ, हमारा सॉल्यूशन हो सकता है नहीं, पर y equal to root three इस दोनों में कॉमन है तो ये हमारा सॉल्यूशन हो सकता है। ओके, सो y की वैल्यू जो है वो nine to the power x है। Okay, nine to the power x equals to y, y की वैल्यू हम पुट करें, रूट थ्री को क्या लिख सकते हैं हम, थ्री की power one by two. Okay, so nine to the power x is equals to three to the power one by two. Nine को क्या लिख सकते हैं हम, थ्री स्क्वायर, सो थ्री स्क्वायर की power x is equals to three की पावर वन बाई टू और थ्री की पावर टू एक्स ये हो जाएगा थ्री की power one by two. So two x is equals to one by two और एक्स की जो वैल्यू है, एक्स की जो वैल्यू है वो किसके बराबर आई है, वन बाई फोर के। सो ये है सॉल्यूशन इस प्रॉब्लम का। अब जैसे मैंने अब यहाँ पर आ, बोला कि हमने y equals to minus root three को कंसिडर क्यों नहीं करा, तो हम यहाँ पर चेक कर लेते हैं। Nine to the power x equals to मैं माइनस रूट थ्री लूंगा तो x की भी ऐसी कोई भी वैल्यू नहीं होगी जिसके लिए मैं उसको कंपेयर कर पाऊंगा। जैसे मैंने यहाँ पर कंपेयर करा है ना, कंपेयर करके इजीली रिजल्ट निकल गया। ऐसे हम पॉजिटिव और नेगेटिव टर्म को पावर में ले जा करके कंपेयर नहीं कर पाएंगे, ठीक है। अगर हम कंपेयर करने की भी कोशिश करें, so nine to the power x को क्या लिखा हमने, थ्री की power two x equals to minus three की पावर वन बाई टू। यहां पर हम इनका बेस सेम नहीं हो रहा है तो हम कंपेयर नहीं कर पाएंगे, तो हमें सॉल्यूशन नहीं मिलेगा। Okay, so y equals to minus root three इस इक्वेशन का सॉल्यूशन नहीं होगा, उससे जो ओरिजिनल इक्वेशन है उसका सॉल्यूशन डिराइव नहीं हो पाएगा। तो x equals to one by four, it is the solution of the equation nine to, uh, seven twenty nine to the power x minus nine to the power x equals to two root three. So I hope that this video will be helpful for you all. Video पसंद आया तो उसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलें, नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करें ताकि जैसे ही नया वीडियो अपलोड हो आपको तुरंत उसकी इन्फॉर्मेशन मिल जाए। Thank you so much, thank you for watching.